आज मैं जन्माष्टमी स्पेशल केक बनाऊंगा, मटका केक डिजाइन रहेगा। कान्हा ने जो अपने मटके से माखन चुरा करके खाए थे, सेम उसी टाइप से मटका केक मैं बना करके आज आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं बांसुरी बना लेता हूँ। उसके लिए यहाँ पे मैं वाइट फाउंटेन लिया हूँ और इस तरीके से रोल करने के बाद यहाँ पे हमारे पास गोल्डन डस्ट है, जिसको गोल्डन पाउडर भी आप बोलते हैं, उसमें हम इस तरीके से प्रॉपर गोल्ड कर दिया हूँ। उसके बाद हमको जितना बड़ा बांसुरी बनाना है हम उतना बड़ा साइज में इस तरीके से प्रॉपर कट कर लिया हूँ। और आप लोग देखते होंगे कि बांसुरी में बीच बीच में हॉल रहता है, तो उसको आप और किस तरीके से अच्छा बना सकते हैं। डायरेक्ट चाहे तो आप बांसुरी में भी किसी चीज़ की सहायता से वहाँ पे आप हॉल कर सकते हैं, नहीं तो और भी बढ़िया बनाना है तो आप यहाँ पे देख सकते थे कि यहाँ पे मैं ब्लैक फाउंटेन को इस तरीके से नोजल की सहायता से कट कर लिया था, उसमें उसके बाद येलो कलर का फाउंटेन उसमें लगा करके फिर उसको प्रॉपर बढ़िया शेप में कट करके इस तरीके से हम यहाँ पे पूरा बांसुरी में चिपका देता हूँ। इससे क्या है, मेरा बांसुरी जो है बहुत ही बढ़िया दिखने लगता है। आप देख सकते हैं यहाँ मेरा बांसुरी जो है वो कंप्लीट हो गया है। उसके बाद साइड से इस तरीके से वाइट फाउंटेन से ले करके जैसे बांसुरी में रस्सी वगैरह का बंधा रहता है वो हम इस तरीके से यहाँ पे बांध दिया हूँ। तो ये मेरा जो बांसुरी है बन करके कंप्लीट हो गया है। अगर आपके पास आ, मोर का पंख अगर नहीं है तो आप उसको किस तरीके से फाउंटेन में बना सकते हैं, ये वाला वीडियो में आप लोगों को पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम ग्रीन कलर का फाउंटेन एक पान पत्ता का जैसा पहले से कट कर लिया हूँ। उसके बाद आपको जो भी कलर कॉम्बिनेशन में बनाना है वो भी देख सकते हैं कि इस तरीके से हम पूरा फाउंटेन कट करके एक दूसरे में इस तरीके से चिपका लिया हूँ। फिर नीचे इस तरीके से न्यूट्रल जेल लगा करके यहाँ पे हम इसमें पूरा इस तरीके से चिपका देता हूँ। उसके बाद क्या है, थोड़ा सा प्रॉपर अभी और भी कट करना है, क्योंकि हमको थोड़ा सा नीचे देख सकते थे कि यहाँ पे थोड़ा सा साइज एक्स्ट्रा हो जा रहा था, जो हम पूरा जो कलर वाला फॉन्डेंट कट किया था उसके हिसाब से। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा कट करके अपना मैन साइज को मैनेजमेंट कर लेंगे। तो देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पे प्रॉपर कट हो गया। उसके बाद आप इसको किस तरीके से इस तरीके से लाइनिंग बना बना देंगे तो प्रॉपर आपका जैसे मोर का पंख रहता है उसका जैसा ही दिखेगा, पर ओरिजिनल जैसा तो नहीं होगा, लेकिन इस तरीके से भी बना करके अपना डेकोरेशन को और भी बढ़िया आप कर सकते हैं। अगर आपके पास मोर का पंख ओरिजिनल है तो आप वो वाला भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग के पास वो नहीं था तो हम यहाँ पर भी आप लोगों को किस तरीके से आप फॉन्डेंट से बना सकते हैं वो आपको बता दिया हूँ। तो चलिए फटाफट से मटका केक का आइसिंग भी कंप्लीट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इसका लेयर वगैरह जो है टोटल हम पहले से ही कंप्लीट करके रख लिया था। तो पहले हम इसको क्रम कोट भी कर लेता हूँ। जैसे कि मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ कि आप सबसे पहले लेयर कंप्लीट होने के बाद आप पहले क्रम कोट कर लीजिए। इससे क्या है, आपका स्पंज का चूरा बिल्कुल भी नहीं आएगा, प्रॉपर तरीके से आइसिंग भी प्रॉपर फिनिशिंग होगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से पाइपिंग बैग के सहायता से हम पूरा केक पे इस तरीके से पहले क्रीम अप्लाई कर दिया हूँ और मेरा जो केक था प्रॉपर डोम शेप में था। अगर आप चाहे तो केक नॉर्मल केक को डोम शेप करके आप मटका केक बना सकते हैं। अगर थोड़ा सा और भी बढ़िया बनाना है तो थोड़ा सा मटका केक को जैसे फुटबॉल वगैरह का लेयर आप लगाते हैं उसके जैसे थोड़ा सा हाइट में और डोम करके लगाइए तो और भी बढ़िया लगेगा। तो यहाँ पर मैं वही चीज़ किया हूँ, थोड़ा सा हाइट में डोम शेप करके इसका लेयर वगैरह कंप्लीट कर लिया था। और इस तरीके से हम कंघी की सहायता से पूरा क्रीम अपना जो है वो लेवल कर लिया हूँ। फिर डोम पट्टी की सहायता से इस तरीके से पहले एक स्मूथ फिनिशिंग दूंगा, क्योंकि जब तक आप क्रीम का फिनिशिंग प्रॉपर नहीं कीजिएगा तब तक आपका कोई सा भी शेप परफेक्ट नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप मटका केक बना रहे हैं तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका शेप भी जो है मटका का जैसा आना चाहिए। तो यहाँ देख सकते हैं मेरा आइसिंग वगैरह कंप्लीट हो गया है और एक मटके का जैसा तो अभी बिल्कुल नहीं लग रहा है, एक डोम जैसा तो फुटबॉल शेप में लग रहा है। इसका जब हम इस तरीके का मटका का जो ऊपर का वो रहता है वो हम बनाने के बाद जिसको कोर बोलते हैं वो हम इस तरीके से यहाँ पे बना देते हैं तो ये मेरा जो शेप है प्रॉपर मटका का जैसा लगने लगा है। तो देख सकते हैं ऊपर का जो कोर बनाने के लिए इस तरीके से पहले थोड़ा सा आपको केयरफुल होकर बनाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे क्रीम बहुत ही स्मूथ रहता है तो कहीं बिगड़ ना जाए। तो इस तरीके से रोटेशन करते हुए आपको टर्न टेबल को आपको एक स्मूथ फिनिशिंग दे देना है। और किनारे अगर आपको डोम पट्टी से नहीं हो रहा है तो इस तरीके से आप बटर पेपर वगैरह से भी इसको फिनिशिंग कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बटर पेपर से भी ऊपर का ये चीज़ बन जाता है। तो देख सकते हैं ये मेरा फिनिशिंग हो गया। उसके बाद इसको हम ब्लैक कलर में बनाना है। तो यहाँ पे मैं चॉकलेट ट्रफल का यूज कर रहा हूँ। अगर आप लोग के पास चॉकलेट ट्रफल नहीं तो यहाँ पे आप जेली का भी यूज कर सकते हैं। अगर लेकिन अगर चॉकलेट ट्रफल है तो बेटर वही होगा कि आप चॉकलेट ट्रफल से ही केक को कवर कर लें। तो यहाँ पे मेरा केक पूरा प्रॉपर ब्लैक हो गया है। उसके बाद चलिए फटाफट से यहाँ पे हम बेस भी फिनिशिंग कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं बेस भी जो है हम ब्राउन कलर में ही फिनिशिंग कर रहा हूँ। आप अपने हिसाब से कलर कॉम्बिनेशन अलग भी कर सकते हैं। उसके बाद चलिए हमको जितना बढ़िया हो सके हम मटका केक को डेकोरेशन करते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमारा केक ब्लैक कलर में था तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वाइट कलर से इस तरीके से हम पूरा डेकोरेशन कर रहा हूँ। आप लोग अपने हिसाब से कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज कर सकते हैं, लेकिन ब्लैक में वाइट का जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ही ज़्यादा अच्छा और बहुत ही प्यारा दिखता है। तो यहाँ पे हम black and white colour combination का ही डेकोरेशन कर रहा हूँ। तो इस तरीके से देख सकते हैं ऊपर मेरा झालर कंप्लीट होने के बाद इस तरीके से डॉट डॉट्स भी कंप्लीट कर दिया हूँ। बहुत ही खूबसूरत अभी से ही दिख रहा है। और भी इसका डेकोरेशन हो आप अपने हिसाब से बढ़िया कर सकते हैं। हमसे जितना अच्छा हो सक हो हो सका हम इसमें डेकोरेशन करके आप लोगों को बताने का कोशिश किया हूँ। बाकी कुछ आप अपने हिसाब से भी डेकोरेशन आप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मेरा ऊपर फिनिशिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे मैं येलो कलर का इस तरीके से लाइनिंग बना दिया हूँ। नीचे ऊपर दो दो लाइनिंग बनाया हूँ, बीच में थोड़ा सा गैप रखा हूँ, उसमें हम अपने हिसाब से भी और कुछ डेकोरेशन करूँगा। तो इसकी वजह से वहाँ पे थोड़ा सा खाली स्पेस दिया हूँ। बाकी ऊपर में भी इस तरीके से येलो कलर का इस तरीके से हार्ट शेप बना दिया हूँ, क्रीम का डॉट्स में लगा दिया हूँ। उसके बाद फिर इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं ग्रीन कलर का जो है कोन बना करके इस तरीके से बीच में थोड़ा सा कुछ मैं डिफरेंट डिजाइन बनाने का कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे आप डिजाइन वगैरह भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको यही वाला डिजाइन पसंद है तो सेम आप ये डिजाइन भी आप वहाँ पे बना सकते हैं। तो मेरा ये डिजाइन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे मैं ब्लू कलर का डॉट्स भी लगा देता हूँ। जो मैं इस तरीके का डिजाइन किया हूँ उसमें देख सकते हैं मैं कहाँ पे ब्लू कलर का डॉट्स कर रहा हूँ। आप लोग भी डॉट्स वहीं खाली स्पेस में करें तो इससे क्या है और भी अच्छा लगेगा। उसके बाद और भी मैं पिंक कलर का यहाँ डॉट्स कर रहा हूँ, देख सकते हैं नीचे पहले ब्लू कलर का लगाया, उसके बाद ऊपर पिंक कलर का इस तरीके से डॉट्स कर दिया हूँ। तो ये जो मेरा मटका केक का जो साइड का जो डेकोरेशन है वो बिल्कुल बन करके कंप्लीट है। इसमें हम और भी कुछ एक्स्ट्रा डेकोरेशन करके आज आप लोगों को बता रहा हूँ। तो देख सकते हैं हम जितना प्रकार का जो कलर कॉम्बिनेशन वो केक पे यूज किया हूँ उसी से हम यहाँ पे इस तरीके से डॉट्स दे दिया हूँ, जैसे blue colour, green colour, yellow colour, pink colour का इस तरीके से डॉट्स देने के बाद इस तरीके से उसको डिफरेंट कलर से इस तरीके से अंडरलाइनिंग डॉट में कर देता हूँ। जैसे क्या मैं ग्रीन में ब्लू का यूज किया हूँ और जैसे देख सकते हैं पिंक में भी ग्रीन का यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो येलो डॉट्स है, जो बड़ा वाला येलो डॉट्स है, ब्लू डॉट्स है, उसके ऊपर हम इस तरीके से छोटा-छोटा येलो डॉट से हम इसको अंडरलाइनिंग कवर कर दे रहा हूँ। तो ये जो मेरा डेकोरेशन है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत अभी से ही दिख रहा है। बाकी इसमें माखन वगैरह कैसा लगाना है आपको, आप लोग आगे वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमको थोड़ा सा खाली स्पेस भी लग रहा था, तो यहाँ पे मैं क्या किया हूँ, ग्रीन कलर का इस तरीके से थोड़ा सा झाड़ बनाने का कोशिश किया हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन कलर का झाड़ भी बना करके मैं कंप्लीट कर दिया हूँ। उसके बाद फिर इसी तरीके से झाड़ के सेंटर में इस तरीके से हम डॉट्स लगा दिया हूँ। तो चलिए मैं फटाफट से कान्हा का जो माखन है वो भी हम यहाँ पे लगा देता हूँ। उसके लिए क्या है, आपको क्रीम को जो है बिल्कुल सॉफ्ट करना पड़ेगा। आप जो क्रीम से आइसिंग कर रहे हैं उसी क्रीम में आप लूज क्रीम डाल करके क्रीम को अपना आप सॉफ्ट कर सकते हैं। तो इससे माखन आपका बन जाएगा। सेम आपको माखन का जैसा यहाँ पे डिजाइन केक पे करके कंप्लीट करना है। तो देख सकते हैं इस तरीके से माखन जो है पूरा जो हांडे मटका है, मटका से थोड़ा सा इस तरीके से गिरते हुए मैं यहाँ पे बना दिया हूँ।
और मैं फोंडेन का जो मोर पंख बनाया था वो भी इस तरीके से लगा देता हूँ। उसके बाद जो बांसुरी बनाया था वो भी यहाँ पे रख दिया हूँ। तो ये जो मेरा डिजाइन है बन करके कंप्लीट है। आपको मटका केक कैसा लगा अपना राय जरूर बताइएगा। तो हैप्पी जन्माष्टमी भी लिख दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया डिजाइन के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।